वसंतगढ़ का किला भारत के maharashtra के सतारा ज़िले में पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला में स्थित एक पहाड़ी किला है। यह समुद्र तल से 3625 फीट की ऊंचाई पर स्थित है और सतारा शहर से लगभग तिरसठ किलोमीटर दूर है। बसंतगढ़ एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है, जो अपनी प्राकृतिक सुंदरता, ऐतिहासिक महत्व और चुनौतीपूर्ण ट्रैक के लिए जाना जाता है। वसंतगढ़ का इतिहास दसवीं शताब्दी ईस्वी में खोजा जा सकता है, जब इस पर यादव राजवंश का शासन था। किले में बाद में चौदहवीं सदी में बहमनी सल्तनत ने और फिर सत्रहवीं सदी में मराठा साम्राज्य ने कब्जा कर लिया। मराठा काल के दौरान वसंतगढ़ एक रणनीतिक किला था, क्योंकि यह कोंकण तट और दक्कन पठार के बीच महत्वपूर्ण व्यापार मार्ग को नियंत्रित करता था। किले का उपयोग मराठों द्वारा जेल के रूप में भी किया जाता था और कई प्रसिद्ध कैदियों को वहां रखा जाता था, जिनमें मुगल जनरल अफजल खान और बीजापुर के सल्तनत सिकंदर आदिल शाह भी शामिल थे। वसंतगढ़ से जुड़ी कई पौराणिक कथाएं और कहानियां हैं। एक लोकप्रिय पौराणिक कथा यह है कि किले का नाम वसंत की हिंदू देवी वसंत सेना के नाम पर रखा गया है। पौराणिक कथा कहती है कि वसंत सेना किले के पास एक कुंड में स्नान करती थी और कुंड का पानी इतना शुद्ध और ताज़ा था कि इससे फूल खिलते थे और पक्षी चहचहाते थे। वसंतगढ़ से जुड़ी एक और पौराणिक कथा यह है कि यह कभी बसंत नामक एक शक्तिशाली जादूगर का घर था। पौराणिक कथा कहती है कि वसंतगढ़ एक दयालु जादूगर था, जिसने अपनी शक्तियों का उपयोग क्षेत्र में लोगों की मदद करने के लिए किया करता था। वह फसलें उगाने, सूखे के दौरान बारिश कराने और बीमारों को ठीक करने के लिए जादू टोना करता था। बसंतगढ़ एक अच्छी तरह से संरक्षित किला है, जिसकी कई मूल संरचनाएं अभी भी बरकरार है। किले की एक मजबूत बाहरी दीवार है, जिसमें बुर्ज और प्रवेश द्वार है। किले के अंदर कई मंदिर, महल और पानी टैंक भी है। किले की सबसे उल्लेखनीय संरचना वसंतगढ़ पैलेस है, जिसे मराठा छत्रपति शिवाजी महाराज ने बनवाया था। महल अब खंडहर हो चुका है, लेकिन यह अभी भी एक लोकप्रिय पर्यटन आकर्षण है।